Hello viewers and welcome back to Cricket Line Guru दोस्तों आज के Free Batch Analysis में हम cover कर रहे हैं अफगानिस्तान Tour of Bangladesh के 2nd ODI मुकाबले को जो खिला जाएगा जहूर एहमद चौधरी स्टेडियम चटोग्राम में वेल पहला मुकाबला तो बारिश की छपेट में आया अलाकि DLS मेधर्ड से अफगानिस्तान 17 रनों से चीज़ दर्श करने में हो पाया था सक्सेस्फुल लेकिन यहाँ पर दूसरे मुकाबले में क्या बांगला देश वापसी करता नजर आएगा आईए नजर डालते हैं सभी important पहलों पर और नजर डालेंगे कुछ जैसे खास खिलाडियों पर जो की बहतर production कर सकते हैं और आपकी fantasy टीम में भी शामिल हो सकते हैं 26 मुकाबले चटोग्राम के इस stadium में खेले गए हैं 10 matches पहले बल्ले बाजी करते हुए तो वही 16 मुकाबले second batting करने वाली टीम ने अपने नाम करे हैं average score पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम करेता है 225 run highest score इंडिया का है 409 run और lowest score बनाया है जिंभावे ने 44 run ये दो होती है बात venue analysis की चलिए अब बढ़ते है head to head comparison की ओर बाजी 12 मुकाबले total खेले जा चुके हैं बांगलादेश और अफगानस्तान के बीच 7 matches बांगलादेश ने जीते हैं तो वहीं अफगानस्तान ने 5 matches अपने नाम करें हैं वर अभी भी 2 मुकाबले पीछे हैं अफगानस्तान दोस्तों आपके लिहाज से कौन सी टीम में मुकाबला जीत रही है फटा फट से कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए फिलाल हम बढ़ते हैं दोरों टीम्स की ओर यहाँ पर दोस्तों अगर हम बल्लेबाजी की बात करें तो पहले मुकाबले में कोई भी बल्लेबाज रन स्कूर करने में पारी को आगे बढ़ाने में सक्सिस्फुल नहीं रहा था अग्सेप्ट ताहूद रिदोय जिन्होंने क्यावन रन की पारी के लिए थी और टॉप ओडर में 26 रन बनाने में सक्सिस्फुल रहे थे लिटन दास अपार्ट रॉम दिम तमीम इकबाल, नजमुल होसें, शन्तो, शाकेबल हसन ये सब ही 20 से नीचे रहे थे और मुश्विकूर रह्मान, अफीफ होसें जैसे विकेट कीपर और आल राउंडर दस रन से भी जादा बनाने में सक्सिस्फुल नहीं थे हैं अगर हम गेंदबाजों की बात करें तो तसकिन आमद और शाकेबल हसन के नाम एक-एक विकेट रहा था अब यहां पर इनके ऑपोनेंट्स की बात करते हैं भाई अफगानिस्तान का बॉलिंग अटैक एज एक्सपेक्टेड धमाकेदार प्रदर्शन करता नजर आया फजल अकफारुकी ने तीन विकेट चटकाए मुझी बुर्रह्मान ने दो विकेट तो वही राशिद खान ने दो विकेट अपने नाम करें यहां पर मुहमद अभी और अजमतुल्ह उमर रजाई के हाथ भी एक-एक विकेट लगे थे वह जहां तक बात है इनकी बल्ले बाजी की तो रहमल अला गुरबाज और बिराहीं जादरान दोलों ही रन्सकोर करते निजर आये थे लेकिन इब्राहिं जादरान ने एक-टालिस अर्स की अच्छी पारी खेली नौट आउट रहे यहाँ पर रहमत चाह और रश्मतुल्ला शहीदी दो ऐसे बल्लेबाद होंगे जिन पर आप नज़र रख सकते हैं क्योंकि overall अगर हम देखें तो अफगानस्तान की टीम काफी सौर्टेट दिखाई दे रही है